दोस्तो आज की वीडियो में डिसकस करेंगे बायर क्रोप साइंस का जो डैसिस इंसेक्टिसाइड आता है हम इसको कौन-कौन सी फसलों में यूज में ले सकते हैं कौन-कौन सी इंसेक्ट को यह कंट्रोल करता है साथी परफेक्ट डोज क्या होनी चाहिए हमारी फसलों में य बने रही है नए हैं तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लिए ताकि मेरे लेटेस्ट अपडेट आप तक फटाफट पहुंसते रहें सबसे पहले इसके इसके कैमिकल कंपोजिशन की बात करें तो दोस्तों इसमें आता है डेल्टा मेतरिन 2.8% इसी फॉर्मलेशन में यह और बात करें दोस्तों कौन-कौन से इंसेक्ट को यह कंट्रोल करता है तो सबसे ज़्यादा हमारे फसलों में प्रोब्लम होती है तना चेदक और फल शेदक रस चूसने वाले कीट पत्तियों में सुरंग बनाने वाले कीट लीफ माइनर जिसे कहते हैं अगर आपके किसी भ से यूज कर सकते हैं अब इसकी प्राइस की बात करें तो दोस्तों ये 200 ml का है और MRP है 230 रुपे नेकिन मार्केट में 200 रुपे के सम्थिंग अवेलेबल हो जाता है अब इसके डोज की बात करें कि डोज इसकी कितनी यूज करने चाहिए 100% result के लिए दोस्तों आप किसी भी प आदा एमल प्रती एक लिटर के इसाब से गोल तयार करेंगे फिर अपने फसलों में यूज करेंगे पर एकड के इसाब से दोस्तों आपकी फसलों पर डिपेंड करता है कि आप कौन सी फसल में यूज कर रहे हैं आप भिंडी में यूज कर रहे हैं या फिर आप मेंगो में यूज कर रहे हैं तूवर में तो सब में अलग-अलग होता है गोल सब में सेम ऐसे ही तयार करना है आदा एमेल प्रती एक लीटर वोटर में गोल करके फिर आप इस प्रे कीजिए और बहुत ही जल्दी इसका रिजल्ट मिलता है तुरंत इसको रिजल्ट देखने को मिलता है बहुत ही असरकारी है अगर आप पेस्टिसाइड यूज करते हैं तो दोस्तों ये बायर क्रोप साइंस का डेशिस इंसेक्टिसाइड बहुत ही लाजबाब इसका रिजल्ट है इसको यूज में ले सकते हैं और भी इसी तरह की जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक सब्सक्राइब कर लिजिए वीडियो को लाइक जरूर कीजिए थैंक यू